Hello friends, welcome to Trendline Stocks. तो देखिए, कल की भारी भयंकर गिरावट के बाद में आज मार्केट्स जो है रिकवर होते हुए दिखाई दी हैं। इनफैक्ट इंडियन मार्केट्स ही नहीं, अगर आप देखेंगे इस वक्त भी तो ग्लोबल मार्केट्स भी काफी अच्छे रिकवरी दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। एंड अगर हम यूरोपियन मार्केट्स की बात करें जिनके अंदर यूएस मार्केट से ज्यादा डेंट पड़ा था, तो आप अगर यहाँ देख पाएंगे बेयर मिनिमम तीन परसेंट की तेजी तो यहाँ पर हर एक यूरोपियन मार्केट्स में आपको दिखाई दे जाएगी। एंड इनफैक्ट उससे ज्यादा भी आपको यहाँ पर तेजी दिखाई दे रही है। खुद रशिया के मार्केट जो हैं आप देखिए नाइनटीन ट्वेंटी परसेंट के आसपास की तेजी दिखा रहे हैं, यानी कि रिकवरी हो चुकी है। तो कल निफ्टी की वीडियो में मैंने एक चर्चा आपसे करी थी, आपको बताया था कि क्यों रशिया ने यूक्रेन के ऊपर हमला किया है और वो कौन सी दो बातें हैं जो पहले से ही रशिया को पता थी और सैंक्शंस लगने का कोई खास असर रशिया की सेहत पर पड़ता हुआ नहीं दिखाई दिया। चलिए, आज निफ्टी की वीडियो तो देखिए नहीं आएगी, वो तो हम संडे इवनिंग के अंदर डिस्कस करेंगे कि अब किस तरीके से निफ्टी रिएक्ट कर सकता है। फिलहाल अगर हम देखें तो आज दिन में मैंने एक पोल कंडक्ट किया था अपने चैनल पर, जहां पर मैंने तीन वीडियोस के बारे में आपसे पूछा था इनमें से किस कंपनी के ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हैं, तो सबसे ज्यादा वोट अड़तीस परसेंट INFOSYS पर निकल के आए, इसलिए ये वीडियो मैं आपके सामने INFOSYS के ऊपर लेके आया हूं। सबसे पहले आज स्टैट्स देखते हैं एंड टेक्निकली फिर जानने की कोशिश करेंगे कि INFOSYS लिमिटेड में क्या कुछ अभी आता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए, आज रिकवरी बहुत तेज आई, लेकिन सरप्राइजिंगली आज सेवनटीन हंड्रेड के ऊपर की क्लोजिंग नहीं मिली है। ये थोड़ा सा एक आ, वीक पॉइंट मुझे देखने को मिला है। एक परसेंट की तेजी तो यहां पर दिखाई दे रही है, क्लोजिंग टू क्लोजिंग बेसिस पर सिक्सटीन नाइंटी फाइव के आसपास की क्लोजिंग है, जबकि डे हाई सेवनटीन हंड्रेड ट्वेंटी एट का था, यानी कि डे हाई से फिसलता हुआ नजर आया है। हालांकि हम केवल IT sector के अंदर INFOSYS की बात क्यों करें, अगर आप ओवरऑल निफ्टी की भी बात करेंगे तो भी अपने वो डे हाई के नीचे ही क्लोज होता हुआ दिखाई दिया है। देखिए, मैं आपको, अ, बेसिकली निफ्टी का चार्ट भी एक बार दिखा देता हूं। एंड INFOSYS क्योंकि टॉप टेन स्टॉक्स में से एक है, तो जिस टाइप का पैटर्न निफ्टी के ऊपर बनता है काफी हद तक एंड काफी बार ऐसा ही होता है कि ये टॉप टेन स्टॉक्स जो है इसी पैटर्न को फॉलो करते हैं। तो डे हाई जो था वहां से हम लोग थोड़ा सा स्लिप होते हुए नजर आए हैं। उसका कारण यह है कि हंड्रेड परसेंट अभी भी मार्केट के अंदर अनसर्टेनिटी गई नहीं है, यानी कि यूक्रेन का जो इशू है, रशिया यूक्रेन का जो इशू है अभी भी चल रहा है, ऑनगोइंग है। लेकिन पैनिक जो सेलिंग यहां पर कल देखने को मिली थी, इतना बड़ा गैप देखने को मिला था, उससे थोड़ी सी राहत मिलती हुई दिखाई दी है। यहां से हम लोग ऊपर की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड एक नया बेस बना है, प्रीवियसली सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड आपके पास में ये बेस था। और यहां से अब हमें किस टाइप की रिकवरी देखने को मिलेगी वो हमें आने वाले ट्रेडिंग सेशंस के अंदर देखना होगा। चलिए अब मैं देखिए आपको दिखाता हूं, अ, वापस से INFOSYS लिमिटेड के कुछ डेटा, और आप देखिए सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन जो है वो बहुत अट्रैक्ट कर रही है, सिक्सटी वन परसेंट के आसपास की डिलीवरी पोजीशंस हैं।
नियर टर्म में अगर आप इसके अंदर एक पोजिशनल ट्रेड लें, यानी कि थोड़ा सा जल्दी जल्दी शफल आप कर सकते हो, ऐसे ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू अगर आप लें तो काफी अच्छे प्रॉफिट्स इसमें देखने को मिल जाएंगे। अगर आप थोड़ा लंबा पोजिशनल व्यू रखते हैं तो थोड़ा सा आपको कॉशियस होकर काम करना है, क्योंकि मैं जो चार्ट पैटर्न अभी आपको दिखाऊंगा वहां से किस टाइप की पोजीशंस बनती हुई नजर आ रही हैं वो थोड़ा सा नेगेटिव साइड में भी देखने को मिल सकती हैं। फिलहाल देखिए 52 वीक हाई के ऊपर अगर हम बात करें तो 1954 रुपीस का है 17 जनवरी 2022 का, एंड बारह सौ पैंतालीस रुपए के 1245 रुपीस के आसपास का 52 वीक लो है 26 ऑफ फरवरी 2021 का। ये डेटा हमारे सामने है। अब हम लोग बात करते हैं सबसे पहले INFOSYS के डेली चार्ट्स के ऊपर एंड यहां पर देखने की कोशिश करते हैं किस टाइप का पैटर्न फॉर्म होता हुआ नजर आ रहा है। आप देखिए एक इस टाइप का पैटर्न है जिसको मैं कह सकता हूं कि डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न की फॉर्मेशन है पिछले कुछ दिनों से। ऊपर एक रेजिस्टेंस की लाइन है, नीचे एक सपोर्ट की लाइन है। डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बेसिकली किस टाइप की फॉर्मेशन होती है या उसका रिजल्टेंट क्या होता है वो मैं आपको बताता हूं। देखिए ऊपर का जो रेजिस्टेंस है वो जैसे जैसे टाइम बीतता है और स्ट्रांग होता चला जाता है और स्टॉक प्राइस को इससे ऊपर नहीं निकलने देता। लास्ट में आके क्या होता है, देखिए यहां पर यही सिचुएशन हो रही है, इस टाइप से प्राइस मूव करता आ रहा है। लास्ट में आके प्राइस स्क्वीज हो जाता है एंड फाइनली इस सपोर्ट लाइन को, ये सपोर्ट लाइन वीक पड़ती चली जाती है और ये जो वीकनेस एंड स्ट्रांगनेस है ये कैसे आती हुई दिखाई दे रही है, बायर्स एंड सेलर्स के बीच में जो स्ट्रेंथ है, जो बॉन्डिंग है, वो एक्चुअली में यहां पर वीक पड़ती है एंड फाइनली ये सपोर्ट लाइन ब्रेक हो जाती है। तो इसका रिजल्टेंट जो है वो एक नेगेटिव साइड में होता है, यानी कि इसके बाद में स्टॉक प्राइस गिर जाता है। ऐसा बेसिकली डेफिनेशन कहती है डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न की फॉर्मेशन से। लेकिन एक चीज है जो आपको ऑब्जर्व करनी चाहिए यहां पर कीनली, वो ये है कि देखिए जो लेवल्स हैं ये बहुत स्ट्रांग लेवल्स हैं, यानी कि इससे नीचे निकलने की पॉसिबिलिटी INFOSYS के अंदर बेहद कम है। एग्जैक्टली यहां पर अगर आप देखें dynamic as well as static support आ रहा है 1650 के ऊपर। ये 200 डेमा की जो ग्रीन लाइन आप देख रहे हैं ये भी यहीं पर आ रही है इस वक्त आज के क्लोजिंग प्राइस से अगर आप देखें। एंड ये जो स्टैटिक एक सपोर्ट आप देख रहे हैं प्रीवियसली भी इन्हीं लेवल्स के आसपास सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दिया है, तो वो भी यहीं पर आकर बेस बनाए हुए है। तो 1650 बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है INFOSYS के लिए और कोई भी ऊपर का मोमेंटम अगर इस रेजिस्टेंस लाइन को पार करा दे तो साइकोलॉजिकली ये पैटर्न फेल हो जाएगा एंड उसके बाद में आपको बेयर मिनिमम मुझे लगता है ये टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं जो एटलीस्ट 1800 के हैं, 1800 तक के टारगेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। ये चीज हमें इस INFOSYS के अंदर ध्यान रखनी चाहिए। चलिए ये तो थोड़ा सा एक वो व्यू हो गया जो आ, हम लोग पोजिशनली देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि चार्ट्स के ऊपर क्या स्थिति है।
अगर हम, मैं आपको देखिए इसके 15 मिनट के कैंडलस्टिक चार्ट पर लेके जाऊं तो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑब्जर्वेशन आपको दिखाई देगी कि INFOSYS में क्या होता है। आप ये देखिए नीचे थोड़ा वॉल्यूम्स के ऊपर ध्यान दीजिएगा, मैं यहां पर दे, ध्यान दे रहा हूं। हर एक तारीख को आप देखिए स्टार्टिंग में और लास्ट में आपको देखने की जरूरत है कि जब भी स्टॉक प्राइस खुलता है एक बहुत हैवी वॉल्यूम होता है, उसके बाद में वॉल्यूम बिल्कुल श्रिंक हो जाते हैं, छोटे हो जाते हैं, फिर कंसोलिडेट होता है और उसके बाद में लास्ट में फिर वॉल्यूम ऊपर की तरफ आने लगते हैं। सेम आप हर दिन देखेंगे तो सेम सिचुएशन आपको डेली बेसिस पर दिखाई दे जाएगी। यानी कि कहने का मतलब क्या है, अगर आपने मेरी रिसेंट में एक वीडियो मैंने डाली थी आ, कुछ दिनों पहले कि how to trade intraday, intraday में किस तरीके से ट्रेड की जानी चाहिए, वहां पर मैंने आपको एक स्ट्रैटेजी बताई थी कि आप उस तरीके से बेयर मिनिमम आधे से एक परसेंट तक का रिटर्न डेली कमा सकते हैं। तो वैसे ही स्ट्रैटेजी देखिए इस स्टॉक में बहुत अच्छी तरीके से प्ले हो सकती है। ये जो वॉल्यूम्स है ना, ये क्लियरली आपको दिखा रहे हैं कि स्टार्टिंग में लोग पोजीशंस बनाते हैं और लास्ट में जो है एग्जिट कर लेते हैं। नो मैटर की प्राइस लास्ट में ऊपर गया हो कि नीचे गया हो, इससे कोई लेना देना नहीं है। आप देखिए हर दिन यहां पर स्टार्टिंग में प्राइस आपको वॉल्यूम्स इंक्रीज होते हुए दिखाई देंगे, लास्ट में जाते जाते वॉल्यूम्स डिक्रीज हो जाते हैं। तो ये एक ऐसा स्टॉक है कि अगर आपको इंट्राडे में कोई ऐसा स्टॉक चाहिए जो आपको डेली आधे से एक परसेंट का रिटर्न दे दे, तो डेफिनेटली 15 मिनट के कैंडलस्टिक चार्ट पर आकर आप वो स्ट्रैटेजी अप्लाई करके जो मैंने उस वीडियो में बताई है उसके हिसाब से आप यहां पर डेफिनेटली एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। देखिए हर एक स्ट्रैटेजी को यूज करने से पहले अगर आप नए ट्रेडर हैं तो एक बैक टेस्टिंग जरूर किया कीजिए, पेपर ट्रेडिंग जरूर किया कीजिए। यानी कि जिस दिन आपको एक्चुअल ट्रेड लेनी है उससे चार पांच दिन पहले मार्केट के सेशन के दौरान आपको पेपर ट्रेड लेनी है, यानी कि एक वर्चुअल ट्रेड लेनी है। आपको अपने पैसे लगा के डीमेट में स्टॉक्स नहीं लेने हैं, बल्कि आपको सिर्फ पेपर पे लिखकर उस स्ट्रैटेजी को यूज करना है। अगर आपको कॉन्फिडेंस आता है आने वाले तीन चार दिन में, तब डेफिनेटली आप शिफ्ट कर सकते हैं स्मॉल क्वांटिटीज से रियल ट्रेड में। तो I think अगर इस अपॉर्चुनिटी को हमें देखना है तो डेफिनेटली आप ये चीज देख पाएंगे कि किसी भी कंडीशन में 1650 का एक लॉन्ग स्टॉप लॉस आपको लगा के रखना है। तो ये तो हो जाएगा देखिए आपके लिए एक डेडलाइन, यानी कि स्टॉक कभी भी इसके नीचे निकले तो आपको 100% वहां से एग्जिट करना ही करना है। And between the upper range जो तकरीबन आप यहां पर देखिए अप्रोक्सीमेटली 1760 के आसपास आती हुई दिखाई दे रही है, और जो रिसेंट की इसकी लोएस्ट रेंज है यानी कि तकरीबन 1680 की, इन दोनों के बीच में आपको डिफरेंस ढूंढ के एंड प्रॉफिट कमाने के मौके इंट्राडे में मिल जाएंगे। तो INFOSYS एज ए इंट्राडे या फिर एक से दो दिन की ट्रेड के लिए भी काफी अच्छा स्टॉक मैं समझता हूं, लेकिन आपको साइकोलॉजी इस टाइप की बिठानी है कि अगर आप इंट्राडे कर रहे हैं तो वो इंट्राडे ही रहनी चाहिए। एंड जैसे ही आपका स्टॉप लॉस हिट करे आपको वहां से एग्जिट ले लेना है। अगर आपने स्टॉप लॉस नहीं लगाया है, प्राइस देख के आप वहां से एग्जिट लेते हैं तो फिर आपको स्क्रीन पर बैठ के ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है।
अब मैं आपको देखिए एक चीज मैंने आपको दिखा दी है 15 मिनट्स के कैंडलस्टिक चार्ट पर किस तरीके से वॉल्यूम्स का यहाँ पर अप एंड डाउन चल रहा है। अगर हम आरएसआई के हिसाब से देखें तो आपको एक पोजिशनल मौका भी मिल जाएगा। आरएसआई 40 के लेवल से बाउंस बैक होकर ऊपर की तरफ निकल रहा है। मैं समझता हूं ये लेवल्स क्रॉस हो जाने चाहिए, यानी कि तकरीबन 50 के लेवल्स क्रॉस हो जाने चाहिए, तो फिर पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए एक अपॉर्चुनिटी बन जाएगी। यानी कि अभी जो हमने स्ट्रैटेजी डिसाइड करी वो इंट्राडे की थी। अगर यहाँ पर आरएसआई 50 प्लस दिखा देता है आपको तो definitely as a positional trader आप यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। फिर यहाँ पर एक्चुअली में जो लास्ट में बिकवाली हो रही है वो वॉल्यूम्स यहाँ पर वापस से रिगेन होने शुरू हो जाएंगे एंड इन that condition मुझे लगता है ये ऊपर का जो रेजिस्टेंस लाइन है ये क्रॉस हो पाने में ये स्टॉक, आ, काफी हद तक सक्सेसफुल साबित होता हुआ नजर आएगा। तो दोनों तरीके से positional as well as, uh, intraday trade में आपको ये स्टॉक यानी कि INFOSYS आपको अपने रडार पर रखना चाहिए। तो ये तो हो गया देखिए टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू। अब मैं आपको एक आर्टिकल दिखाता हूं जो एक्चुअली में 23 फरवरी का है। एंड 23 फरवरी के आर्टिकल में आपको क्या देखने को मिलेगा कि एमके ग्लोबल ने इक्कीस सौ रुपए का टारगेट दिया है। 2100 रुपीज का टारगेट ये लोग दे रहे हैं INFOSYS के अंदर और बाय की रिकमेंडेशन दे रहे हैं। मैं भी देखिए कहीं ना कहीं ये चीज एनालाइज कर रहा था INFOSYS में कि 1650 के एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जिसको शायद ब्रेक कर पाना पॉसिबल नहीं होगा, और अगर ये मार्च मिड तक ब्रेक नहीं होता तो डेफिनेटली फिर ये 2000 प्लस के लेवल्स पर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो जो पोजिशनल ट्रेडर्स हैं उनके लिए थोड़ा सा एक गुड न्यूज है कि देखिए एमके ग्लोबल जैसी बड़ी कंपनी भी इसके अंदर बाय की रिकमेंडेशन दे रही है। हाउएवर अगर आपको कोई भी डिसीजन बनाना हो तो आपकी खुद की स्टडी जरूर कीजिएगा किसी भी पोजीशंस को बनाने से पहले। तो ऑल ओवर INFOSYS के अंदर ट्रेंड पॉजिटिव है, जब तक ये स्टॉप लॉस ब्रीच ना हो जाए तब तक आप डेफिनेटली अपनी पोजीशंस को रिटेन रख सकते हैं या इस तरीके से आप ट्रेड ले सकते हैं। अगर आपने प्रीवियस वो वीडियो नहीं देखी है मेरी जिसमें मैंने इंट्राडे स्ट्रैटेजी आपको बताई है किस तरीके से ट्रेड लेनी है, तो डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो का लिंक देने जा रहा हूं। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं एंड टॉप के ऊपर ही आपको वो वीडियो मिल जाएगी। डेफिनेटली वो वीडियो भी जरूर देखिए, वो केवल INFOSYS में ही नहीं बल्कि आपके इंट्राडे ट्रेड को काफी हद तक एक शार्प एज देती हुई नजर आएगी। काफी हद तक मैंने उसके अंदर सिंपल लैंग्वेज में डिस्क्राइब करने की कोशिश करी है कि अगर आप एक बिगनर हैं तो किस तरीके से एक रेगुलर इनकम कमा सकते हैं स्टॉक मार्केट के अंदर। I hope ये सारे पॉइंट्स आपको समझ में आएंगे INFOSYS को लेके और ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत जल्द मिलूंगा अगली वीडियो में। Till then thank you, bye bye.